Dear student, we have to discuss about the access to the early child education in the USA. हमने बात की और जब हम यूएसए की बात कर रहे हैं और यूएसए के अंदर जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो एजुकेशन के हवाले से अगर एक्रीडेटेड एजुकेशन अवेलेबल नहीं होगी, उसको क्वालिटी के स्टैंडर्ड पर परखा नहीं जाएगा, तो उस वक्त तक उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। हमने गुफ्तगू की, जहाँ से हमारी गुफ्तगू यूएसए के हवाले से बात हो रही है, प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो है एक्रीडेशन का जो अमल है, प्राइवेट सेंटर जो है उनके अंदर उसको रेगुलेट करना, रेगुलेट करने के बाद उसका तमाम प्रोग्राम जिसके अंदर टीचर्स, टीचर्स की क्वालिफिकेशन, उसके बाद curriculum, infrastructure, facilities, different paradigm जो हैं जो कि एक्रेडिटेशन के क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं। अब जब तक कोई प्राइवेट सेंटर उस एक्रेडिटेशन से एक्रेडिटेड नहीं होगा, वो रेगुलेट नहीं होगा, उस वक्त तक उसको एजुकेशन को क्वालिटी एजुकेशन नहीं माना जाएगा। अब उस क्वालिटी एजुकेशन के लिए फंड्स की ज़रूरत है, उन फंड्स के लिए फंड्स और फैसिलिटीज़ की भी ज़रूरत है। अब ये नेसेसरी है कि जब हम high quality care and education का क्लेम करेंगे तो इसका मतलब है कि हमने अपनी एजुकेशन को रेगुलेट करवा लिया है, हमने जो उसके स्टैंडर्ड्स हैं उसको फॉलो किया है और हमने अफोर्डेबल या यूँ समझ लें free care to the young children दी है। देखिए, हमने तो पहले बात की थी और बात की ये क्या कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर वो कहते हैं कि जी फ्री एजुकेशन हासिल करना हर बच्चे का फंडामेंटल राइट है। अब जिस उसका फंडामेंटल राइट है तो भाई उसका जो प्री के है, यानी प्री किंडरगार्टन की हम बात कर रहे हैं, तो प्री किंडरगार्टन जो मूवमेंट है वो भी तो उसके लिए भी तो अवेलेबिलिटी चाहिए ना, उसके लिए भी तो वो स्कूल चाहिए, उसके लिए भी जो प्रोग्राम चाहिए, उसके अंदर भी तो गवर्नमेंट का रोल चाहिए कि जहाँ पे गवर्नमेंट ग्रेड वन से लेकर ग्रेड ट्वेल्व तक फ्री एजुकेशन दे रही है, तो हमने कहा कि उससे पहले जो ECE है, early child education की बात करते हैं, ECE को भी अगर हम उस लेवल पे नहीं लेके जाएंगे और उसको भी क्वालिटी एजुकेशन और फ्री एजुकेशन नहीं देंगे और जो क्वालिटी के स्टैंडर्ड बनाएंगे उन स्टैंडर्ड को मेंटेन नहीं किया जाएगा, और उसकी एक्रेडिटेशन नहीं की जाएगी तो उस वक्त तक फिर इसका मतलब है कि हमारा जो अगला फ्री एजुकेशन का प्लान है वो सफ़र करेगा। उसके लिए यूएसए की जो स्टेट है इलिनॉय, उसने एक प्री किंडरगार्टन जो एजुकेशन है उसके लिए उसने कोई 1985 से जो है ना उसने थोड़ी सी ग्रांट उसके लिए अलहदा से कर दी हुई, और इसका नाम उसने रखा है pre school for all, PFA। इससे पहले हमने गुफ्तगू की थी और आपको याद होगा कि हमने उसके ऊपर बात की थी EFA की, वो थी education for all. Education for all भी हमारा वही प्रोग्राम था जिसके अंदर हम कहते थे कि जी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर हमने जो हमने गोल्स पढ़ाए पढ़े थे और उनके ऊपर हमने गुफ्तगू की थी, उसके अंदर हम कहते थे कि हर बच्चे को एजुकेशन देना वो गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। ये हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर था, जहाँ पे हेल्थ की ज़िम्मेदारी है, एनवायरनमेंट की ज़िम्मेदारी है और बहुत सी है, पॉवर्टी एलिवेशन है, ये तमाम पॉवर्टी रिडक्शन है, ये तमाम जो है ना इसको जहाँ पे बहुत सी बातें की गई हैं वहाँ पे एजुकेशन फॉर ऑल भी था। अब इलिनॉय ने क्या किया, इलिनॉय ने PFA announce किया। PFA का मतलब है प्री स्कूल फॉर ऑल, यानी उसने एजुकेशन के साथ उन्होंने कहा जी हम इसको सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेट करेंगे इलिनॉय के अंदर, और वहाँ पे जो स्टेट बोर्ड ऑफ एजुकेशन है उसने कहा कि जी हमने प्री किंडरगार्टन जो है उसके जो प्रोग्राम्स हैं उनको अपार्ट is that कि they are often affiliated with are actually with the public elementary schools are not, यानी अगर कोई school public school elementary school run कर रहा है उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी PFA ने ले ली। अगर कोई सेंटर्स, जैसे हमने कहा था कि day care centres, day care homes, अगर वहाँ पे भी उनको उसी अंदाज में जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के पैरामीटर्स हैं उन पैरामीटर्स को सामने रखते हुए उसके मुताबिक वो एजुकेशन दे रहे हैं तो वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो इलिनॉय ने ले ली। ये एक स्टेट की बात हो रही है और इस स्टेट के अंदर जो है ना उसके उसके बारे में जो है ना वो आपको एग्जांपल देने के उस स्टेट ने क्या रोल प्ले किया। उससे क्या हुआ कि हमारे जो स्कूल के अंदर जो है ना उनके जो पेरेंट्स हैं, उनके बच्चों के जो वालदैन हैं, उन्होंने उसी स्कूल के अंदर कोशिश की कि वहाँ पे प्री एजुकेशन की तरफ चले जाएं। जहाँ पे प्री स्कूलिंग हो रही है तो उन्होंने प्री स्कूलिंग को डे केयर सेंटर से हटाने के बाद यूँ समझ लें कि प्रेफरेंस चेंज कर दी।
और वो प्रेफरेंस क्या चेंज हुई? और वो प्रेफरेंस ये चेंज हुई कि डे केयर सेंटर और डे केयर होम जो है उनकी बजाय जहाँ पे किंडरगार्टन अवेलेबल है और जहाँ पे प्री स्कूल अवेलेबल है वहाँ पे बच्चे को ले जाया जाए ताकि उसकी बेस डेवलप हो जाए और बेस के बाद अगली उसकी स्कूलिंग जो है वो बेहतर हो जाए।